नमस्कार दोस्तों, आप सभी को पता है कि जब से pmsuryagharyojana स्कीम लॉन्च हुई है, तब से जो पोस्टल डिपार्टमेंट के कर्मचारी हैं, डाक विभाग में जो कार्य करते हैं, चाहे फिर वो जीडीएस हो या फिर पोस्टमैन हो या फिर जो भी फील्ड वर्क करते होंगे, तो उन पर एक काम का प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा क्रिएट हो रहा है। और इसका एक रीज़न है दोस्तों, क्योंकि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने टारगेट अलॉट किया है सभी को कितना करना है, कितने डिवीजन में कितने कस्टमर्स को एनरोल करना है, तो वो सब टारगेट फिक्स हो चुका है डिपार्टमेंट द्वारा। तो इसी टारगेट को पूरा करने के लिए थोड़ा सा प्रेशर बनाया जा रहा है सभी स्टाफ पर, खासकर जो जीडीएस कर्मचारी हैं जो रूरल एरियाज़ में काम करते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में जो डाकघर है वहाँ जो कर्मचारी काम करते हैं, और जो विभागीय कर्मचारी हैं पोस्टमैन, उन पर भी थोड़ा सा प्रेशर बनाया जा रहा है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को pmsuryagharyojana का लाभ पहुँचाए और रजिस्ट्रेशन कराएँ अपने मोबाइल ऐप से। जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का मोबाइल ऐप है, इसके थ्रू रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है, आप सभी को पता होगी ये बात। और ये स्कीम क्या है दोस्तों, तो मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर देता हूँ। एक्चुअली ये pmsuryagharyojana जो है, ये इसके तहत छत पर सोलर लगाने का प्रावधान है, उसके लिए रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है, डाक विभाग इसका रजिस्ट्रेशन करवा रहा है और ये काफ़ी किफ़ायती दरों में कस्टमर्स को दिया जा रहा है। अगर इसके बारे में पूरा डिटेल आपको जानना है तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, फिलहाल मैं ब्रीफ कर देता हूं आपको। इस स्कीम के तहत छत पर सोलर लगाने की सुविधा है और रूफ टॉप सोलर सिस्टम इसको बोलते हैं, आरटीएस, रूफ टॉप सोलर। ये सिस्टम इंस्टॉल किया जाएगा, अ, सभी के छत पे, जो जो इसके लिए, अ, एलिजिबल होंगे, जो जो इंटरेस्टेड होंगे उन्हीं के लिए है ये। ये सर्कुलर किस बारे में है तो हम देखते हैं। डाक विभाग ने 1 मार्च को ये सर्कुलर इशू किया। अ, सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं registration of beneficiaries under pmsuryagharyojana। देखिए दोस्तों, इतना प्रेशर है कि 9 तारीख तक, फोर्थ पॉइंट में अगर आप पढ़ेंगे, in order to achieve this circle targets all field staff may be directed to carry out registration work on all days including Saturdays and Sundays till nine three two thousand twenty four. मतलब 9 तारीख तक कोई छुट्टी नहीं है, चाहे फिर वो संडे ही क्यों ना हो, 9 तारीख तक कोई भी छुट्टी नहीं है और ज़्यादा से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन 9 तारीख तक करना है सभी एम्प्लॉयज़ को, जब तक ये टारगेट अचीव नहीं हो जाता तब तक। और अगर ये टारगेट अचीव नहीं होता है तो सर्किल्स अलग से कैंप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा रजिस्टर करने के लिए। जो जितने भी कस्टमर्स है, जो भी कस्टमर्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा एनरोल करने के लिए एक अलग से कैंप या मेला ऑर्गेनाइज किया जा सकता है। और अभी तक इसमें बताया गया है कि 1.64 लाख कस्टमर्स ही अभी तक रजिस्टर्ड हुए हैं डीओपी द्वारा, जो टारगेट का सिर्फ 1% है, तो काफ़ी कम है। इसलिए विभाग द्वारा दबाव बनाया जा रहा है कर्मचारियों पर कि ज़्यादा से ज़्यादा इसका, अ, रजिस्ट्रेशन करेंगे और संडे को भी छुट्टी नहीं दी गई है। और संडे को छुट्टी नहीं देने के लिए इसका विरोध किया जा रहा है यूनियन द्वारा। और एक तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है साउथ इंडिया के, अ, चेन्नई के मदुराई डिस्ट्रिक्ट के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, सांसद है, उन्होंने वहाँ के चीफ पीएमजी को, जो तमिलनाडु के चीफ पोस्ट मास्टर जनरल हैं, उनको लिखा भी है। आप देख सकते हैं ऊपर एक लेटर है, ये, अ, एस वेंकटेशन, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है लोकसभा मदुराई तमिलनाडु से। तो इन्होंने जो चीफ पोस्ट मास्टर जनरल है तमिलनाडु सर्किल के, उनको लिखा है कि संडे को जो आपने इंस्ट्रक्शंस दिया है संडे को ऑफिस खोलने का, ये वायोलेशन ऑफ लेबर लॉ है, जो श्रम कानून है, इसके खिलाफ आदेश आपने जारी किया है। संडे को सभी कर्मचारियों को छुट्टी देनी चाहिए और वीकली ऑफ तो उनका कम से कम एक दिन एक हफ्ते में होना ही चाहिए। तो ये सब बताया गया है, यहाँ देख सकते हैं आप। I understand staff members like P A, P M, M T S, G D S are asked to work on Sundays also to complete targets related to P M Surya Ghar Yojana. तो ये जो संडे को काम करने के लिए आपने इंस्ट्रक्शन दिया है, इसको वापस लेने के लिए बोला गया है और रिक्वेस्ट किया गया है जो सांसद है उनके द्वारा कि इस इंस्ट्रक्शंस को आप वापस लेंगे ताकि कर्मचारियों को एक दिन की राहत मिल सके और वो अपने परिवार के साथ समय बिता सकें और जो अननेसेसरी बर्डन है, जो प्रेशर है, वो भी नहीं देने के लिए रिक्वेस्ट किया गया है। हालांकि ये जो ऑर्डर है ये डीओपी ने इशू किया है, ये दिल्ली से इशू है, डायरेक्टरेट से। फ़िलहाल देखते हैं क्या होता है। तो जो भी अपडेट आएगा मैं बताऊँगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।